कहा जाता है कि अगर आपका आगाज अच्छा है तो आपका अंजाम भी अच्छा होगा। आज कुछ इसी प्रकार से अफगानिस्तान के खिलाड़ियों ने, अफगान के पठान ने वो कारनामा किया और 2019 वर्ल्ड कप की विजेता जो टीम थी इंग्लैंड को उनहत्तर रनों से करारी मात दी। इस मैच में जिस तरीके से जॉस बटलर टॉस जीतते हैं और दिल्ली का पिच था, अरुण जेटली स्टेडियम में मैच हो रहा था, सबको पता है कि ये पिच कितनी सपाट है, यानी कि इस पे बल्लेबाजों का बोलबाला रहता है। और जिस तरीके से अफगानिस्तान के ओपनर गुरबाज ने आज इंग्लैंड के बालों की बखिया उधेड़ी, वो अपने आप में कहीं न कहीं अफगानिस्तान के टीम को, अफगानिस्तान के प्लेयर को वो मनोबल जो है बहुत ऊपर लेकर जाएगा। और वहीं जिस तरीके से आज इस मैच में कई सारे रिकॉर्ड भी बने, कई सारे ऐसे डिसीजन हुए जो अफगानिस्तान की टीम के लिए भी गलत साबित हुए। जैसे जब उनके कप्तान आते हैं, वो उनके कप्तान के चक्कर में गुरबाज रन आउट होते हैं। और इस मैच में जो सबसे तेज गेंद डाली यानी वर्ल्ड कप 2023 में मार्कवुड ने एक सौ चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, वहीं इसके पहले यह रिकॉर्ड दर्ज था पाकिस्तान के हारिस राउफ के नाम। लेकिन मार्कवुड गेंद तेज नहीं डालते, वो विकेट भी लेते हैं और आज की इस मैच में भी उन्होंने दो सफलताएं अपने नाम की। अच्छा, जिस तरीके से आज अफगानिस्तान की टीम ने इंग्लैंड को मात दी, उससे कहीं न कहीं इस वर्ल्ड कप में उनका जो लेवल है कुछ अप होता दिखा और जो उनका मनोबल है वो कहीं न कहीं बहुत ऊपर गया होगा। जिस तरीके से जब मैच शुरू होता है तो 16 ओवर में 116 रन बनाई अफगानिस्तान की टीम ने, यानी कि उनके जो दोनों ओपनर है, चाहे हम बात करें जादरान की, चाहे हम बात करें गुरबाज की, दोनों ने अच्छे शॉट खेले। एक समय लगा कि अफगानिस्तान की टीम आराम से 350 का स्कोर खड़ा करेगी और बढ़िया चुनौती देगी, लेकिन बीच में जब आदिल रशीद का वो जो ओवर होता है जिसमें वो दो सफलताएं प्राप्त करते हैं, यानी कि एक रन आउट और एक वो खुद विकेट लेते हैं। फिर इस मैच में जिस तरीके से अफगानिस्तान के बैट्समैन स्पिनर के खिलाफ फंसते हैं, कप्तान बटलर मजबूर हो जाते हैं और वो जो रूट से बॉलिंग करवाते हैं, जो कि जो रूट बहुत कम बॉलिंग करते हैं, वो बैटिंग में मास्टर हैं, बैटिंग अच्छी करते हैं। जो रूट के नाम भी एक सफलता उसमें हाथ लगी। उसके बाद आते हैं लियम लिविंगस्टन, जिन्होंने भी आज 10 ओवर अपने पूरे किए। यानी कि सोचिए, आपके पास सैम करन है, आपके पास मार्क वुड है, आपके पास रीसा टॉपली है, आपके पास आदिल रशीद है, लेकिन फिर भी आप ऐसे गेंदबाज से गेंदबाजी करवाते हो जो कि कभी-कभी करता है। यानी कि आप सोच सकते हैं कि इस मैच में लिविंगस्टन ने 10 ओवर में 33 रन देकर एक महत्वपूर्ण विकेट अपने नाम की। उसी समय अफगानिस्तान की टीम को थोड़ी बहुत खुशी मिली कि बाबू अगर आपके ये कभी कभार फेंकने वाले गेंदबाज विकेट निकाल सकते हैं तो हमारे पास दुनिया की बेस्ट टिकड़ी है। यानी कि उनके मेरे पास जो है राशिद खान है, हमारे पास mohammad nabi हैं, हमारे पास मुजीबुर रहमान हैं, और मुजीबुर रहमान ने भी आज कारनामा करके दिखाया आपको। अगर बात की जाए वहीं अफगानिस्तान की तरफ से सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में तो गुरबाज रहे, जिन्होंने 80 रनों की पारी खेली। उसके बाद इकराम ने भी आज काफी लंबे समय बाद वापसी की और उन्होंने भी अट्ठावन रनों की पारी खेली। अगर बात की जाए मुजीब की, तो मुजीब रहमान ने भी ताबड़तोड़ 16 गेंदों में 28 रनों की पारी खेली। इंग्लैंड की टीम बैटिंग करने आती, यानी कि अफगानिस्तान की पूरी टीम दो सौ चौरासी रनों पर ऑल आउट हो जाती है। वो टीम जो 16 ओवर में 116 रन था और एक भी विकेट नहीं था, वो लास्ट में जाते जाते दो सौ चौरासी पर ऑल आउट होती है और वर्ल्ड कप के इतिहास में अपना वो सेकंड हाईएस्ट स्टोरी बनाती है, यानी कि वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में वो अपना ये जो उसका इसके पहले दो सौ अठासी रन था, आज दो सौ चौरासी रन बने। इसके पहले आपने देखा होगा कि भारत के खिलाफ ने भी उन्होंने दो सौ बहत्तर रन बनाए थे। वहीं बात की जाए जब बैटिंग करने आए इंग्लैंड के धुरंधर, अगर बात की जाए जॉनी बेयरस्टो की, तो मात्र दो रनों में चलता बने। जिस तरीके से उनको फजल फारूकी ने एलबीडब्ल्यू किया, उसके बाद तो अफगानिस्तान की टीम का मानो उनके बॉलरों का कहर बरप गया इनके ऊपर, इंग्लैंड के बैट्समैनों के ऊपर। आप एक बल्लेबाज को निकाल दीजिए, केवल Harry Brook को, जिन्होंने इकसठ बॉलों पर छियासठ रनों की पारी खेली। वहीं कुछ हद तक दम दिखाए डेविड मलान ने भी बत्तीस रन की पारी खेली। बाकी भाई साहब उनके कोई बल्लेबाज चल नहीं पाए। जो वो इंग्लैंड की टीम जो चढ़कर खेलना जानती है, अच्छे स्कोर खड़ा करना जानती है, किसी ने भी नहीं हिम्मत दिखाई कि हम अफगान के बॉलरों का सामना कर सकें। अगर बात की जाए तो जिस तरीके से आज इस मैच में मोहम्मद नबी ने शानदार बॉलिंग की और मोहम्मद नबी ने छह ओवर में मात्र सोलह रन देकर दो सफलताएं अपने नाम की। राशिद खान ने नौ दशमलव तीन ओवर डाले, सैंतीस रन देकर तीन सफलताएं अपने नाम की। मुजीबुर रहमान ने भी दस ओवर में एक रन के साथ इक्यावन रन और तीन सफलताएं अपने नाम की। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो अफगान की तिकड़ी थी, स्पिन की तिकड़ी थी उनकी, उन्होंने मिलकर आठ विकेट अपने नाम किए। और जो उनके पेसर से अगर बात की जाए फजल फारूकी और नवीनुल हक की, तो मात्र एक एक सफलता अपने नाम की है। तो ये बात सच है कि अफगानिस्तान के जो प्लेयर हैं उनके अंदर एक कहावत भी कही जाती है, चले तो चाँद तक नहीं तो शाम तक भी नहीं। और आज वो कारनामा कर कर दिखाए, उन्होंने दिखाया कि आपके पास अगर स्पिन गेंदबाजी है तो हमारे पास विश्व की सर्वश्रेष्ठ तिकड़ी है। और अफगानिस्तान की टीम ने मौज मौज में ये मैच जीत लिया। लेकिन जिस तरीके से आज कुछ डिसअपॉइंट हुए इंग्लैंड के बल्लेबाज, यानी कि लगा ही नहीं कभी वो अपने आप को इस मैच में प्रेजेंट करना चाहते हैं। नाम तो एक से एक है, जॉस बटलर भी हैं, लिविंगस्टन भी हैं, सैम करन जो अपने आप को थ्री डी फोर डी पता नहीं क्या क्या बोलते रहते हैं वो भी हैं। यानी कि कोई बल्लेबाज उनकी टीम में चल नहीं पाया। और हालत उनकी जो हुई वो हालत उनकी ऐसी हुई कि मात्र 40 ओवर में आप ये कह सकते हैं कि 215 रन बनाकर ऑल आउट हो गई वो इंग्लैंड की टीम जो एक समय ये लग रहा था विश्व कप में सबसे बड़ा रन ये बनाएगी, विश्व कप में सबसे बड़ा रन ये बनाएगी, साढ़े चार सौ या पाँच सौ का रिकॉर्ड भी इसमें टूट सकता है, क्योंकि उनके पास बैटिंग लाइन बहुत लंबी है। नंबर आठ तक तो उनके पास बल्लेबाज है, मार्क वुड तक क्रिस बल्लेबाजी करते ही हैं।
बेस्टो बॉलिंग करते हैं, बटलर करते हैं, रूट करते हैं, लिविंगस्टोन करते हैं, हैरी ब्रुक करते हैं, सैम करन करते हैं, यानी कि पूरी टीम आप कह सकते हैं कि सैम करन बॉलिंग भी करते हैं, बैटिंग करते हैं। Chris Woakes bowling batting, Mark Wood bowling batting, number आठ तक बल्लेबाज ही रहे और आप 215 रनों पर ऑल आउट हो जो अफगानिस्तान जैसी टीम के सामने, भाई साहब बहुत बड़ी धिक्कार आपके ऊपर ही है। फिलहाल इस वर्ल्ड कप की हर पल की अपडेट के लिए, हर रिकॉर्ड के लिए आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।